दुनिया में जब कोई इंसान कुछ बड़ा करता है तो अक्सर उन पर डेडिकेटेड एक मूवी बनाई जाती है जिसमें उनके स्ट्रगल से लेकर उनके उस मुकाम पर पहुँशने तक के सफर की कहानी बया की जाती है ऐसी ही कुछ मूवीज क्रिकेट जगत में भी हमने बनते देखी हैं कई बड़े क्रिकेटर्स रहे हैं जिन पर डेडिकेटेड मूवीज बनाई गई जैसे कि MS धोनी मिताली राज प्रवीन तामबेट सेक्टरा और जब महान क्रिकेटर्स की बात होती है तो उसमें विराट कोली का भी नाम आता है और उसके साथ ये सवाल भी कि क्या रन मशीन पर कभी बायोपिक बनेगी और अगर बनी तो उसमें लीड रोल कौन प्ले कर सकता है लेकिन अब ऐसा लगता है कि इस सवाल का आंसर मिल चुका है आईए जानते हैं नमस्कार मैं हूँ अनिश्का जेन और आप देख रहे हैं क्रिकिट एडिक्टर क्रिकिट जगत के महान खिलाडियों में से एक पिराट कोली की अगर कभी बायोपिक बनती है तो उनका रोल निभाने के लिए सभी अक्टर्स बेताब होंगे एसा ही एक अक्टर है साउथ के सूपरस्टार रामचरन एसे एस राजमोली की पीरेड एक्शन ब्लॉकबस्टर आरारार को असकर में मिली जीत के बाद से रामचरन की पॉपिलारिटी और भड़ गई है साथी फैंस उनके अपकमिंग प्रोजेक्स के लिए भी काफी एकसाइटिद नजर आ रही है इस बीच एक कॉंक्लेव के दौरान उनका एक इंटर्व्यू लगातार वाइरल हो रहा है दरसल उस इंटर्व्यू के दौरान उनसे ऐसे एक रोल को निभाने वाला नाम पूछा गया जिसे वो फिल्मी परदे पर करना चाहते हैं बहुत सोचने के बाद उन्होंने जवाब दिया कि वो एक स्पोर्ट से जुड़ी फिल्म करना चाहते हैं उन्होंने कहा कि मैं बहुत समय से एक स्पोर्ट से जुड़ी फिल्म करना चाहता हूं जो कि लंबे समय से पेंडिंग है इस पर जब उन्हें कहा गया कि अगर विराठ कूली पर बायो पिक बनी तो क्या वो इस रोल को निभाना चाहेंगे रामचरन ने इस सवाल पर जट से हामी भर दी और इसे शांदार सजेशन भी बताया उन्होंने कहा कि विराठ हमें बहुत इंस्पायर करते हैं मुझे लगता है कि अगर मौका दिया जाए तो ये शांदार होगा और फिर मैं उनकी तरह दिखता भी हूँ आपको बता दें कि हाल ही में विराठ कोली का एक वीडियो शोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा था जहां विरामचरन की फिल्म आरारार के सौंग नाटू नाटू का हुक्स्टेप करते हुए नजर आये थे ये क्लिप इंडिया वर्सेज आस्ट्रेलिया के बीच चल रही ODI Sीरीज के पहले मैच का है जो मुंबई के वानखेडे स्टेडियम में हुआ था साथ ही आपको बता दें कि कुछ साल पहले जब विराठ कोली से उनकी बायोपिक को लेकर झाल के बायोपिक का पहले है